अगर आपके परिवार में भी बेटी है तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। sukanya samriddhi yojana के अंतर्गत आप अपनी बेटी के लिए अच्छा खासा फंड इकट्ठा कर सकते हैं। जी हाँ, पंद्रह हजार रुपये जमा करके आप चौंसठ लाख रुपए तक का जो राशि है वह प्राप्त कर सकते हैं। यह लाभ किस प्रकार से आपको मिलेगा, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से तमाम जानकारी देने जा रहे हैं। चौंसठ लाख रुपए लेने के लिए आपको क्या-क्या करना है उसके बारे में भी बताया जाएगा, कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे, क्या नियम निर्धारित किए गए हैं, तमाम जानकारी आपको सटीक इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। लेकिन आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है, कृपया आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे और अपनी बेटी के लिए अच्छा खासा फंड इकट्ठा कर पाएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, बेटियों के भविष्य को सुधारने के लिए सरकार की तरफ से कई महत्वपूर्ण योजनाएं चलाई गई हैं। दोस्तों, उन्हीं योजनाओं में से योजना है sukanya samriddhi yojana, जिसके अंतर्गत माँ-बाप बेटियों की पढ़ाई से लेकर शादी तक बड़ा फंड इकट्ठा कर सकते हैं। sukanya samriddhi yojana को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत शुरू किया गया है। दोस्तों, sukanya samriddhi yojana में 10 साल से कम उम्र की बेटियों की बालिकाओं का जो खाता है वह माता-पिता खुलवा सकते हैं। अब इसमें कौन-कौन से नियम निर्धारित किए गए हैं उसके बारे में भी चलिए जान लेते हैं। देखिए, इसमें आप कम से कम 250 रुपये और अधिक से अधिक आप 1.5 लाख रुपए तक का निवेश कर सकते हैं और अपनी बेटी के लिए अच्छा खासा फंड जमा कर सकते हैं, यानी कि चौंसठ लाख रुपए तक का फंड आप बना सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप एक एक करके आपको जानकारी दी जाएगी ताकि आपको इस योजना में शामिल होने के लिए और अपनी बेटी के लिए लाभ लेने के लिए, फंड इकट्ठा करने के लिए बहुत ही आसानी हो सके और आप तमाम जानकारियों को आसानी से समझ सके। तो बस आपसे हमारा यही निवेदन है कि आप वीडियो को स्किप किए बिना आप अंत तक देखते रहिएगा, वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं sukanya samriddhi yojana की जानकारी, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, sukanya samriddhi yojana में खाता 10 साल से कम उम्र की बेटी के नाम पर खोला जाता है। अगर आपके परिवार में 10 साल से कम उम्र की बच्ची है तो आप उसके नाम पर खाता खुलवा सकते हैं। खाता खुलवाने के लिए अभिभावक या फिर कानूनी अभिभावक को आवेदन करना होता है। खाते में न्यूनतम मासिक जमा राशि 250 रुपये और अधिकतम 1.5 लाख रुपये है। खाते में जमा राशि पर, यानी कि जो भी राशि आप अपने खाते में जमा करेंगे उस पर 7.6% का ब्याज भी वार्षिक दर से आपको मिलेगा।
खाता 21 वर्ष की आयु पर परिपक्व परिपक्व होता है, यानी कि आपकी बेटी की उम्र जब 21 साल हो जाती है तो आप संपूर्ण पैसा, जो भी पैसा आपने जमा किया है और उसका जो भी ब्याज होगा, इनका टोटल मिलाकर जो भी हमने आपको बताया है 64 लाख रुपए तक का, वह आप 21 साल की उम्र में निकलवा सकते हैं। हालांकि इसमें आप बीच में भी पैसे निकलवा सकते हैं। जब आपकी बेटी की आयु 18 वर्ष होती है तो आप अपनी बेटी के पढ़ाई के खर्च के लिए भी उसमें कुछ पैसा निकलवा सकते हैं और संपूर्ण पैसा आपको बच्चे की 18 वर्ष की आयु होने के बाद ही मिलेगा। अब 64 लाख रुपए का फंड आपका कैसे बनेगा, चलिए उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, 64 लाख रुपए का फंड बनाने के लिए आपको हर महीने 15,000 रुपये जमा करने होंगे। अगर आप हर महीने 15,000 रुपये जमा करते हैं तो 21 साल में आपको 64,20,830 रुपये मिलेंगे। हालांकि आप यह मानकर चलिए कि अगर आपको सालाना आय लगातार 7.6% मिलता है तो इसमें आपको 64 लाख रुपए से भी अधिक की जो राशि है वह मिलेगी। लेकिन अगर ब्याज में उतराव या फिर चढ़ाव होता है तो इसमें आपकी जो राशि है कम भी हो सकती है और अधिक भी हो सकती है। यह ब्याज के ऊपर डिपेंड करता है कि हाल ही में कितना ब्याज चल रहा है। अभी हाल ही में 6.7% ब्याज बैंक दे रहा है। अगर आपका यही ब्याज लगातार चलता रहा तो आपको 64 लाख रुपए से भी अधिक पैसा मिलेगा। अब इसमें हम आपको कुछ सुझाव देना चाहेंगे। देखिए, sukanya samriddhi yojana में निवेश का नियमित होना बहुत ही जरूरी है। अगर आप हर महीने निश्चित राशि जमा नहीं कर सकते हैं तो आप सालाना या फिर आप तिमाही आधार पर भी निवेश कर सकते हैं। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपको हर महीने पैसे जमा ना करना पड़े तो साल में आप एक साथ पैसे जमा कर सकते हैं या फिर आप हर 3 महीने के बाद पैसे को जमा कर सकते हैं। sukanya samriddhi yojana में निवेश करते समय अपनी बेटी की उम्र का ध्यान आप जरूर रखें। आपकी बेटी की उम्र 10 साल से कम होनी चाहिए। 10 साल से कम उम्र होनी चाहिए तो आप दोस्तों लंबी अवधि के लिए निवेश कर सकते हैं। अगर आपकी बेटी की उम्र 10 साल है और अधिक रिटर्न आप प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, sukanya samriddhi yojana एक सुरक्षित और लाभदायक योजना है। इस योजना में निवेश करके आप अपनी बेटी की शादी के लिए आर्थिक सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं।
अब इसमें दोस्तों कुछ अतिरिक्त जानकारी भी है जो हम आपको बताएंगे। उससे पहले हम आपको बता दें कि यहाँ पर जो खाता है आप किसी post office में जाकर खाता खुलवा सकते हैं या फिर आप बैंक में भी जाकर संपर्क कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको सहूलियत मिल जाएगी, सुविधा मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ अतिरिक्त जानकारी है जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, sukanya samriddhi yojana में निवेश के कुछ अन्य लाभ भी निम्नलिखित हैं, जैसे कि इस योजना में टैक्स छूट का लाभ मिलता है, यानी कि अगर आप sukanya samriddhi yojana में हर महीने पैसे जमा करते हैं तो दोस्तों आपको टैक्स भी देने की ज़रूरत नहीं है। इस योजना में खाता बंद करने पर कोई जुर्माना भी नहीं दिया जाता है। जी हाँ, कोई भी जुर्माना आपसे नहीं लिया जाएगा। अगर आप अपने खाते को बंद करना चाहते हैं तो आप उसे बंद भी करा सकते हैं। इस योजना में खाता धारक की मृत्यु पर खाता परिपक्व हो जाता है और राशि नामांकित व्यक्ति को मिल जाती है जो भी नॉमिनी होता है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, या फिर आप किसी अदर योजना का लाभ लेना चाहते हैं, आप किसी और योजना के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। या फिर आप चाहते हैं कि आपकी बेटी के लिए और भी योजना बताई जाए तो आप हमें अपने राज्य का नाम कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएगा, ताकि हम अपनी आपकी बेटी के लिए और भी योजनाओं के बारे में जानकारी दे सकें और आप अपनी बेटियों के लिए और भी अच्छी खासी जो योजना है उनका लाभ ले सकें। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।